दोस्तों, टीवी और मनोरंजन की दुनिया के लिए बुधवार को एक बुरी खबर सामने आई है। बता दें कि Anupamaa फेम Actor Nitesh Pandey ने भी दुनिया को अलविदा कह दिया है। जानकारी के मुताबिक दिल का दौरा पड़ने से एक्टर का निधन हुआ है। इस खबर के सामने आने के बाद से पूरी मनोरंजन की जगत की दुनिया सकते में आ गई है। टीवी जगत के लिए यह सप्ताह दुखद बन गया है। पहले आदित्य सिंह राजपूत, फिर वैभवी उपाध्याय और अब नितेश पांडे के निधन की खबर ने पूरे मनोरंजन जगत को हिला दिया है। प्रतिभाशाली अभिनेताओं का यूं अलविदा कहना फैंस और टीवी सेलेब्स को परेशान कर रहा है। बताया जा रहा है कि दिल का दौरा पड़ने से नितेश पांडे की सांसें थम गई। वे इक्यावन साल के थे। जानकारी के अनुसार टीवी Actor Nitesh Pandey की नासिक के इगतपुरी के होटल में बॉडी मिली। वे इगतपुरी के ड्यूड्रॉप होटल में ठहरे थे। करीबी लोगों के मुताबिक वे हमेशा कहानी लिखने के लिए इगतपुरी आया करते थे। प्राथमिक जांच में मौत की वजह हार्ट अटैक बताया जा रहा है। देर रात उनके निधन की खबर मिलने के बाद पुलिस होटल पहुंची थी। नासिक एसपी के मुताबिक फिलहाल पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। वहीं 17 जनवरी 1973 को नितेश पांडे का जन्म हुआ था। एक्टिंग के शौकीन नितेश ने 1990 में थिएटर से शुरुआत की थी। इसके बाद उन्होंने टीवी की दुनिया में कदम रखा था। वे मंजिलें अपनी अपनी, अस्तित्व एक प्रेम कहानी, साया, जुस्तजू जैसे कई शोज में अहम किरदार निभाए हैं। वे रूपाली गांगुली के फेमस शो Anupamaa में धीरज धूपर के किरदार में भी नजर आए थे। नितेश अपना एक प्रोडक्शन हाउस भी चलाते थे। इसके अलावा फिल्मों की बात करें तो नितेश ने कई फिल्मों में भी अपने अभिनय से खास पहचान बनाई थी। इसमें बधाई हो, रंगून, दबंग टू, ओम शांति ओम जैसी कई फिल्में शामिल हैं। वेल दोस्तों, आप भी नितेश पांडे के लिए कमेंट में श्रद्धांजलि जरूर लिखें। धन्यवाद।